हेलो बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर के आए हैं, laiya ke laddu. ये सर्दियों के सीजन में साथियों बनते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। laiya ke laddu banane के लिए साथियों हमने ये देखिए बढ़िया अच्छी वाली हमने 250 ग्राम लैया ली है और ये बहुत ही साफ है, बहुत ही अच्छी है, फ्रेश है, कुरकुरी है। इसको थोड़ा सा हम और कुरकुरी करेंगे। तो इसके लिए बनाने के लिए हमने 250 ग्राम ये लैया ली है और ये 200 ग्राम साथियों ये बढ़िया सा अच्छा देखिए बहुत अच्छा गुड़ है। 200 ग्राम ये हमने गुड़ लिया है। ये बहुत ही अच्छा आप गुड़ लें, फ्रेश गुड़ लें, ताज़ा गुड़ लें, नया गुड़ लें, तभी बहुत अच्छा बनेंगे और उसका कलर बहुत अच्छा आएगा। साथ ही इसको बनाने के लिए हमने ये देखिए दो टुकड़े जो है हमने गोंद लिया है। ये गोंद का हम इससे इस्तेमाल करेंगे और ये हमने एक चम्मच जो है देसी घी लिया है, इसको भी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे साथियों। अब आप देखिए हम कैसे इसको इस्तेमाल करते हैं। गैस साथियों ऑन करेंगे, इस पर हम कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें जो हमने 250 ग्राम लैया ली है उसको थोड़ा सा और बढ़िया भूनेंगे, कुरकुरा करेंगे, लाल करेंगे इसको हल्का सा, ताकि मेरे बहुत अच्छे लड्डू इसके तैयार हों। आप देखते जाइए बहुत अच्छा ये बनने वाला है लड्डू लैया का, बहुत अच्छी ये रेसिपी है। इसको सभी लोग बहुत पसंद करते हैं और बहुत ही आसानी से ये बन जाती है। इसमें कोई टाइम नहीं लगता है, 10-15 मिनट का गेम है, इसमें 10-15 मिनट में ये सब बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए इसको इस तरह से कढ़ाई में हमने कुछ नहीं डाला, केवल लैया डाली और इसको भून लेंगे। इसको हम कुरकुरा कर लेंगे बढ़िया सा। इस तरीके से देखिए चला चला के इसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और ये जब कुरकुरी हो जाएगी इसको हम चेक कर लेंगे ऐसे दबा के कि कुरकुरा हो रहा है। नहीं आप ऐसे कर पा रहे हो तो आप खा के चबा के भी चेक कर सकते हैं कि हाँ ये कुरकुरी हो गई है बढ़िया लैया। ये देखिए इस तरीके से इसको चलाते रहेंगे, भून लेंगे, अपने आप इसमें से खुशबू आने लगेगी। जब खुशबू आने लगे तो समझ लीजिए कि हाँ ये बढ़िया पक गई है, कुरकुरी हो गई है। ये देखिए इस तरीके से इसको चला चला के भून लेंगे। साथियों हम इसके गैस बंद कर देंगे। ये देखिए इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया, बहुत लाल नहीं करेंगे, नहीं तो बढ़िया कलर नहीं आएगा लड्डू का हमारे। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही कुरकुरी, बहुत ही लाजवाब हो गई। आप इसको ऐसे ही चबाइए, मुंह में पानी आ रहा दोस्तों, मन कर रहा था इसको चबा लें, लेकिन मैं लड्डू बना के ही तब खाऊंगा। इसको फिर इसी कढ़ाई को साथियों हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। लैया हमने अलग निकाल ली है।
अब इसमें साथियों हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक डेढ़ कप करीब पानी इसमें डालेंगे हम, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। 200 ग्राम गुड़ है मेरा, ये 200 ग्राम गुड़ इसमें हम पकाएंगे। ये देखिए, एक बिल्कुल नया तरीका हम आपको बता रहे हैं कि गुड़ साफ करने का तरीका। गुड़ जैसे होता है गंदा होता तो उसको कैसे साफ करेंगे, साफ करने का भी मैं तरीका बताता हूँ आपको। वैसे हमने अच्छा वाला गुड़ लिया है, लेकिन मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि गुड़ कैसे साफ करेंगे। ये देखिए पानी इसमें हमने करीब डेढ़ कप डाला है, उसमें 200 ग्राम ये हमने गुड़ डाल दिया और इसको इस तरीके से साथियों चलाते रहेंगे। धीरे धीरे इसको चलाएंगे और इसमें ये पिघल जाएगा अपने आप। ये देखिए पानी में गुड़ गुड़ पूरा पिघल गया है। साथियों मुंह में पानी आ रहा, मैं आपको बता नहीं सकता। और इसको देखिए इस तरीके से छन्नी से इसको छान लेंगे। जब ये पूरा गुड़ इसमें घुल जाएगा पानी में तो इसको हम छन्नी से छान छान लेंगे। ये देखिए एक ट्रिक आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए गंदगी निकली है साथियों गुड़ की। और छन्नी हम जो है लोहे की जो तार होंगे वो वाली लेंगे, प्लास्टिक वाली नहीं लेंगे, नहीं तो वो पिघल जाएगी चूँकि ये गर्म है। वो इसे चाय के बराबर ही गर्म होती है, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए गुड़ मैंने छान लिया, अब इसको फिर से हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें गुड़ की गंदगी सारी हमने निकाल दी है। ये आपको एक ने मैंने नई ट्रिक बताई है। अब इसको हम फिर से इसको पकाएंगे बढ़िया सा। अब आप आगे देखिए इसको हम कैसे पकाते हैं। ये देखिए हमने जो गोंद लिया था दो टुकड़े, वो हमने इसमें डाल दिए और इसको गोंद को थोड़ा सा धीरे से चलाएंगे। देखिए हमने घी जो लिया था एक चम्मच, वो भी इसमें डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके का इसमें ये धीरे से हमने पकाया है, धीरे धीमी आंच पे, इस तरीके का ये कलर हो गया है इसका, ये पक रहा है। इसमें हमने देसी घी भी डाल दिया है साथियों, उसकी ज़बरदस्त इसमें खुशबू आने वाली है। और इसको इस तरीके से देखिए धीमी आंच पर पकाएंगे। और एक बाउल में साथियों ये दूसरी ट्रिक बता रहा हूँ कि ये कैसे आपकी चाशनी तैयार हो गई है, वो चेक करने का तरीका बता रहा हूँ। ये दूसरी ट्रिक है। पानी में डालेंगे, चाशनी थोड़ी उसमें डालेंगे पानी में और इसका ऐसे गोल गोल बनाएंगे, देखेंगे कि इसका वो ये बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर ये बनने लगे तो समझ लीजिए आपकी चाशनी। दूसरा तरीका है कि आप इसको हाथ से भी चेक कर सकते हैं। आपके अंदर अगर गर्म थोड़ा सा सहने की शक्ति हो तो आप इसको हाथ में लीजिए, थोड़ा सा इस तरीके से चलाइए। ये देखिए मेरी चाशनी ये बनकर तैयार हो गई है गुड़ की। अब हम इसमें लैया डाल देंगे, क्योंकि ये चेक करना ज़रूरी है कि इसमें ये लड्डू इसका बन रहा है या नहीं बन रहा है गुड़ का। अगर बनने लगा है तो समझ लीजिए कि फिर आपके laiya ke laddu बढ़िया से बन जाएंगे। अब इसको इसमें लैया डाल देंगे जो हमने भून करके रखी थी और धीमे धीमे चलाएंगे इसको। अब गैस हम ऑफ कर देंगे इसकी, गैस ऑफ करके इस पे काम करेंगे।
इसी कढ़ाई में। आप गैस पे रख करके भी कर सकते हैं, गैस बंद करके कढ़ाई गैस से नीचे उतार लें तब भी आप इसको कर सकते हैं। इस तरीके से धीरे से इसी कलछल से इसको जो है मिक्स करेंगे। धीरे धीरे गुड़ के साथ लैया और गुड़ एक में मिक्स कर देंगे। ये देखिए मिक्स हो रही है बहुत अच्छी, बहुत ही आसान है साथियों तरीका। ये देखिए अभी मैं आपके इसके मैं अभी इसको दिखाऊंगा इसके लड्डू कैसे बनेंगे। ये देखिए गुड़ में इसको लैया को हमने मिक्स कर लिया है अच्छे से, और इसको गर्मा गर्म ही बनाना है, ठंडा नहीं होने देना। लड्डू जो बनाएंगे लैया के वो गरम गरम ही बनाएंगे। ये देखिए, ये ध्यान रखिए, ये चौथी ट्रिक है कि गुनगुना ही रखना है, इसको गर्म ही रखना है और इसको अच्छे से मिला लेना है। अब साथियों ये मिक्स हो गया है। अब पांचवी ट्रिक, एक बाउल में पानी लेंगे, थोड़ा सा हाथ में पानी लगाएंगे और ये लैया लेंगे और इसका इस तरीके से लड्डू लड्डू बनाना शुरू कर देंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लड्डू बन के तैयार हो रहे हैं, ज़बरदस्त, बहुत ही आसान तरीका। इसका कलर देखिए प्यारिया, कितना प्यारा कलर आया है इसका साथियों, बिल्कुल गोल्डन कलर है इसका लड्डू का। बहुत अच्छे लड्डू बन रहे हैं साथियों, मैं आपको बता नहीं सकता, बहुत ही लाजवाब। आप देखिए, और बहुत ही आसान बनाना है, बहुत टफ नहीं है, बहुत ही आसान है। आप लैया लाइए, गुड़ लाइए, बनाइए बढ़िया सा घर में, बच्चों को भी पसंद, बुजुर्गों की भी पसंद, सभी लोग खाइए। सर्दियों के लिए तो ये जड़ी बूटी है बिल्कुल। ये देखिए इसको गर्मा गर्म ऐसे बनाएंगे, हाथ में पानी लगाएंगे और लड्डू इसके तैयार करते हैं। लड्डू का साइज आप छोटा बड़ा किसी भी तरीके का आप रख सकते हैं। ये हमने मीडियम साइज के लड्डू बनाए हैं, आप इससे बड़े भी रख सकते हैं, इससे छोटे भी रख सकते हैं। जिस तरीके के आपको पसंद हो उस तरीके के आप लड्डू बना लीजिए। ये जो मैं बना रहा हूँ ये मीडियम साइज के लड्डू हैं और बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। मैंने आपको पांच तरीके इसके बताए हैं, पांच टिप्स दी हैं इसमें, उनका विशेष ध्यान रखें। अगर हाथ में चिपकने लगे तो थोड़ा सा पानी और ले लें और बढ़िया सा बना लें इस तरीके से। ये देखिए फटाफट बन जाते हैं लड्डू। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो रहे हैं, बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो रहे हैं। ये देखिए ये देखिए इस तरीके से सारे लड्डू हमने बना लिए। ये देखिए बन गए बिल्कुल बढ़िया से लड्डू। तो साथियों ये देखिए मेरा बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और यदि साथियों चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना न भूलें। आप अपने घर में इस तरीके से गर्मा गर्म बना करके खाएं और ये आप एक हफ्ते तक रख कर खा सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों आपको बहुत बहुत धन्यवाद।